Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी की बहुत ही खूबसूरत सी पोशाक बनाने वाले हैं। ये देखिए, इस तरह से करके हमें पहनाना है। ये पूरा पीछे की साइड ऐसे क्रॉस हो जाएगी और ये जो स्ट्रिप है ये दोनों ये इस तरह से आ जाएगी। एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने इसे बनाना आपको बताया हुआ है, तो वीडियो आप पूरी देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये सेम ड्रेस आप पाँच नंबर, छः नंबर और सात नंबर के कान्हा को भी पहना सकते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से ये बनाई मैंने सात नंबर के ही कान्हा के लिए है, बट अभी वो सो रहे हैं तो मैंने उठाया नहीं उन्हें। आप देख सकते हैं कि ये छः नंबर को भी फिट आ रही है और सेम ऐसे ही पाँच नंबर को भी फिट आ जाएगी। मेरे पास पाँच नंबर के भी कान्हा है, आपको पता ही है कि मेरे पास सभी साइज़ के कान्हा है, तो मैं ऐसे कुछ खुद से नहीं बोलती हूँ, जो सही चीज़ें हैं वही आपको बताती हूँ। तो देखिए ये इस तरह से, और कैप का भी तरीका मैंने ऐसा बताया है कि आप पाँच नंबर, छः नंबर और सात नंबर तीनों साइज़ को पहना पाएंगे। तो देखिए ये रही कैप, तो कैप भी बहुत अच्छे से आ गई है। तो एकदम सिंपल और आसान तरीके से बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे इसकी लंबाई देखेंगे तो ये देखिए हमने नौ इंच रखी है और चौड़ाई जो है वो हमने पाँच इंच रखी है। हमें क्या करना है, सबसे पहले हम इसे इस तरह से ऐसे मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद एक बार और हम इसे यहाँ से इस तरह से ऐसे मोड़ लेंगे। आप इसकी लंबाई जो है वो आठ इंच भी रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हम ये एक्स जो थोड़ा सा है नेक कट करेंगे और नेक कट करने के बाद यहाँ नीचे से ये मैं इसे आठ इंच ही रखूँगी, इसलिए मैं देखें हाफ हाफ इंच कट कर दे रही हूँ। तो ये दोनों साइड से हमारा हाफ हाफ इंच कट होगा। और उसके बाद ये नीचे से हम इस तरह से इसका शेप दे लेंगे, ये ऐसे करके। देखिए एकदम सिंपल और आसान तरीके की ये चोली होती है। आप किसी भी साइज में पहनाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ सेंटर से कट कर लेंगे और कट करने के बाद ये हिस्सा भी हमें कट करना है, ये इस तरह से। इसकी कोनाई जो है मैंने कट करके निकाल दी है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से ऐसे रखेंगे अपने मेन फैब्रिक के ऊपर। ये हमारा मेन फैब्रिक हमने सीधी साइड से रखा है, इस पर इस तरह से रखेंगे और सिर्फ ये नीचे वाला हिस्सा छोड़ के बाकी हम इस पर सिलाई लगाएंगे। तो चलिए हम इसे स्टिच कर देते हैं।
ये देखिए, यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद मैंने एक्स्ट्रा जो फैब्रिक था उसे कट कर दिया है। अब हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से ऐसे करके हमें इसे पलट लेना है। ये ऐसे बहुत ईजिली पलट जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये मैंने यहाँ से इसे पलट दिया, ये देखिए। और सेम ऐसे ही इसके दूसरे पीस को भी पलटेंगे, तब ये हम अच्छे से पलट पाएंगे। ये इस तरह से देखें। अगर आप बिगनर भी हैं गाइस तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका मैंने आपको बनाने का बताया हुआ है। ईजिली बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। ये इस तरह से ये मैंने पलट दिया, देखिए पूरा ये हमारा इजीली निकल के आ गया है। अब जो थोड़ा बहुत हिस्सा रह गया उसे हम उंगली से इस तरह से ऐसे करके और निकाल लेंगे। आप किसी चीज़ की हेल्प भी ले सकते हैं इसे पलटने के लिए। ये देखें, ये इस तरह से हमने पलट दिया है। अब इस पर हम चारों साइड से सिलाई लगाएंगे और नीचे की साइड से मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से सिलाई लगानी है, क्योंकि इसका चारों साइड तो लॉक है, बस नीचे की साइड नहीं लॉक है। देखिए ये वाली साइड लॉक नहीं है, तो ये वाली साइड हम कैसे सिलाई लगाएंगे, यहाँ से ऐसे अंदर डाल देंगे। देखिए इस तरह से दोनों साइड से हमने फैब्रिक को पलट दिया अंदर की साइड। अब हम यहाँ पे भी सिलाई लगाएंगे और ऐसे ही हम चारों साइड से लगा देंगे। तो चलिए सिलती हूँ अब इसे। ये देखिए ये हमारा हो गया है। आप चाहें तो इसमें डोरी लगा सकते हैं बांधने के लिए, और आप चाहें तो इसे अपनी ड्रेस के साथ भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब हमने अपने घेर के लिए देखिए यहाँ पे ये फैब्रिक लिया है। अगर आप यहाँ पे इसकी लंबाई देखेंगे, सॉरी चौड़ाई देखेंगे तो मैंने साढ़े चार इंच रखी है और लंबाई टोटल पचास इंच है। हमें क्या करना है, नीचे की साइड से ये इस तरह से मोड़ के सिल देना है। मैं छोटे घेर की पोशाक बना रही हूँ। चलिए इसे स्टिच कर देती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है और हम इसे सीधा करते हैं। ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है, जो हमने सिलाई लगाई थी हमारे पीछे की साइड चली गई है। अब यहाँ पे हमें प्लेट बनानी है। कैसे बनाएंगे, ये देखिए ये इस तरह से ऐसे करके थोड़ी चौड़ी चौड़ी प्लेट एक दूसरे के ऊपर हम चढ़ाते हुए बनाएंगे। प्लेट बनाते वक्त एक चीज़ का ध्यान देना है, आपकी प्लेट यहाँ ऊपर से ऊपर नीचे कर सकते हैं, बट ये नीचे की साइड से आप ध्यान दीजिए कि एकदम अच्छे से बराबर होनी चाहिए। तो चलिए अब मैं यहाँ पे प्लेट बना के थोड़ी दूर आपको दिखा भी देती हूँ। सबसे पहले प्लेट बनाते वक्त अपनी सिलाई को लॉक करेंगे और यहाँ पे आप अपनी मशीन की सिलाई को थोड़ा सा हल्का सा बड़ा कर सकते हैं। ये हमने लगा दिया। अब देखिए लास्ट प्लेट हमने जो है स्टिच की, हमारी सुई अंदर चली गई है। अगर इसे मैं उठा के पीछे से खींचूंगी तो भी नहीं निकलेगा, तो मैंने पीछे से उठा दिया है। अब यहाँ पे हम अपनी आगे की प्लेट्स बनाएंगे। ये देखिए ऐसे एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए बनानी है।
ये इस तरह से। नीचे से मेरा एकदम अच्छे से बराबर है, ऊपर से ऊपर नीचे होगा कोई बात नहीं, हमें नेफा लगाना है। फिर इस पर अपनी चार उंगली रखेंगे और इसे हम इस तरह से ऐसे करके स्टिच करेंगे। ये हमने सिल दिया। जो ही लास्ट प्लेट स्टिच हुई, फिर हमारी सुई अंदर जाएगी। देखिए, उठा के अगर खींचती हूँ तो निकलेगा नहीं। यही चीज़ हमें बार बार रिपीट करना है। ये देखिए इस तरह से फिर से हमने प्लेट बनाई। ये ऐसे करके ऐसे करके हम यहाँ पे अपने पूरे फैब्रिक से प्लेट बना लेंगे। तो चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊँगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। ये हमारी कमर, इस पे हमने प्रेस भी कर दिया अच्छे से, बहुत अच्छे से सेट हो गया है। और नीचे से देखेंगे तो हमारा एकदम अच्छे से बराबर आया है और ऊपर से थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा था उसे मैंने कट कर दिया है। अब अगर मैं आपको इसकी कमर मेज़र करके दिखाऊं तो ये देखें, यहाँ पे जो इसकी कमर है वो हमारी लगभग सात इंच के करीब में है। हमें चाहिए साढ़े छः इंच, तो आप चाहें तो यहाँ से ऐसे मोड़ सकते हैं। वैसे भी हम नेफा लगाने वाले हैं तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं करेगी। बट इस पे नेफा लगाने के पहले हमने देखिए यहाँ पे एक इंच की पट्टी ली हुई है, हम इससे स्ट्रिप बनाएंगे अपनी। तो चलिए बना लेते हैं। ये एक बार इधर से मोड़ना है, एक बार यहाँ से, और फिर दोनों को एक दूसरे के ऊपर मोड़ के सिल देना है। क्योंकि हम अपनी चोली और ये सारी स्ट्रिप वगैरह अपने घेर के साथ ही ज्वाइंट करेंगे तो नेफे के साथ ही अटैच होगी। तो इस नेफा सिलने के पहले इसे सिलना ज़रूरी। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से ऐसे डबल करके और यहाँ सिल देंगे। एकदम सेंटर में हमें इसे सिल देना है। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए ये हमारा हो गया है। अब चलें हम अपना बना लेते हैं घेर। तो घेर नहीं, कमर। कमर के लिए हमने यहाँ पे नेफे के लिए अगर आप देखेंगे तो एकदम सिंपल सीधी सी पट्टी ली हुई है। दो इंच है इसकी चौड़ाई। हमें क्या करना है, इसे इस तरह से ऐसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ेंगे और पीछे की साइड से रख के और एक सिंपल सीधी सी सिलाई लगानी है। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे सिल दिया। सिलने के बाद हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का कट कर दिया है। अब हम इसे यहाँ पे देखें इस तरह से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे अपनी डोरी डालनी है और इसे हम यहाँ पे इस तरह से ऐसे पलट के सिलाई लगा देंगे। चलिए सिलती हूँ।
ये देखिए हमने सिल दिया, सिलने के बाद देखिए हमारी डोरी आराम से सरक रही है, ऐसा नहीं है कि हमने डोरी पे सिलाई लगाई है। और इसके सेंटर में हम इसे भी इस तरह से रख के और सिल लेंगे। तो चलिए अब सिल देती हूँ इसे भी। आप चाहें तो ये वाली सिलाई लगाते वक्त ही सिल दें, मुझे भी वहीं पे सिलना था बट मैं सिलते वक्त भूल गई, इसीलिए हमने इसे पहले रेडी करके रखा था जिससे मुझे दो तीन सिलाई ना लगानी पड़े। बट अगर हम भूल गए हैं तो अब मजबूरी है, हमें फिर से सिलना ही पड़ेगा। आप कोशिश करें कि आप पहले ही इसे स्टिच कर दें। ये देखिए यहाँ पे हमारी जो ड्रेस है वो रेडी हो गई है। अब हम इसे ईजिली पहना सकते हैं। अभी पहना के भी दिखाऊंगी कान्हा जी को, बहुत ही खूबसूरत लगेगी। तो चलें अब हम कैप भी बना लेते हैं। कैप के लिए मैंने थोड़ा सा चौड़ा ही फैब्रिक लिया हुआ है। ये देखें इसकी चौड़ाई थोड़ी सी एक्स्ट्रा है। अभी हम देखेंगे स्टिच करने के बाद इसे कट कर लेंगे। देखें ये पाँच इंच के करीब में है और यहाँ पे हम इसकी जो चौड़ाई है वो रखेंगे बारह इंच। तो यहाँ पे मैं बारह इंच का कट कर लेती हूँ और अब हम इसे नीचे की साइड से ऐसे मोड़ के सिल देंगे। तो चलिए सिल लेते हैं पहले। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अब हम ऊपर से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर देते हैं। यहाँ पे जो चौड़ाई है वो हम रखने वाले हैं साढ़े तीन इंच। तो थोड़ा सा ही बस एक्स्ट्रा आ रहा है तो उसे मैं इस तरह से ऐसे डबल करूँगी और डबल करने के बाद इस तरह से कट करके हटा लेंगे। ये हमने कट कर दिया। अब हमें यहाँ पे इलास्टिक लगानी है। अब देखिए इसे हम ओपन करते हैं और उल्टी साइड से ही ये जो हमने यहाँ पे सिलाई लगाई है इसे थोड़ा सा ऊपर हम अपनी इलास्टिक को रख के और खींच के सिल देंगे। कोई मेजरमेंट नहीं है इलास्टिक की, डायरेक्ट आप जितना खींच पाएँ खींच के स्टिच कर दें। ये देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा दी है। अब सिलाई लगाने के बाद हम इसे इस तरह से ऐसे मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद यहाँ पे हम सिंपल सीधी सी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब इसका ये ऊपर वाला जो खुला वाला हिस्सा है ये हमें सिल के इकट्ठा करना है। तो चलिए हम इसे भी स्टिच करके आपस में इकट्ठा कर लेते हैं। इसे हमें सुई धागे की हेल्प से सिलना होगा। तो मैंने यहाँ पे सुई में धागा डाला हुआ है, डाला क्या पड़ा हुआ है। ये देखें यहाँ पे लगभग हाफ इंच का मार्जिन लेके सिलेंगे ये इस तरह से, क्योंकि रेशा थोड़ा सा निकल रहा है इसमें से, तो बाद में प्रॉब्लम ना हो, ये नहीं कि खींच के हम सिले तो हमारी कैप जो है वो थोड़ी ख़राब हो जाए, इसलिए हम इसे इस तरह से इसे स्टिच करेंगे।
ये देखिए, ऐसे ही इसके पूरे राउंड पे सिलाई लगानी है। जहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट की हुई है, वहाँ से लेके लगा लेंगे। अगर आप बिगनर हैं गाइस तो भी आपको इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसमें बहुत ज़्यादा मटेरियल भी नहीं यूज़ करना है। ये जो मैंने फैब्रिक यूज़ किया है, मैंने कॉटन सिल्क का फैब्रिक यूज़ किया हुआ है। इसकी जगह पे आप प्योर कॉटन का फैब्रिक भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप जो भी फैब्रिक में बनाना चाहें, अगर हैवी कपड़े में बनाना चाहेंगे तो यही पोशाक कान्हा जी की एकदम हैवी हो जाएगी और गर्मियों के लिए एकदम परफेक्ट है। आप इसे ईजिली बनाइए और अपने कान्हा जी के लिए डेली यूज़ के लिए ले सकते हैं आप। बहुत ही खूबसूरत लगती है। ये देखें, पूरा इकट्ठा करने के बाद हम इस तरह से एक बार अच्छे से सिल लेंगे। सिलने के बाद नॉट लगा लेनी है। बस दो बार मैंने नॉट लगा दी, अब कट कर देंगे और कट करने के बाद इसे हम सीधा कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारी कैप यहाँ पे रेडी हो गई है। अब इसमें भी हम अपना वाइट कलर वाला टच देंगे तो उसके लिए हमें क्या करना है, आपको दिखाती हूँ। पतली सी जैसे हमने स्ट्रिप बनाई थी, वैसे ही पतली स्ट्रिप वाइट कलर इस फैब्रिक से बनानी है और ये यहाँ से पूरा यहाँ तक हम लगा लेंगे। तो चलिए बनाती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये पट्टी बना ली है। अब हम इसे कैसे सेट करेंगे, पहले तो आप इस तरह से जिस भी साइज़ के लिए आपने कैप बनाई हो उस साइज़ को इस तरह से अपनी कैप पहना लें और पहनाने के बाद ये इस तरह से करके ऐसे यहाँ पे बाँध देना। आप चाहें तो ये बांधा वाला भाग पीछे भी कर सकते हैं और आप चाहें तो ये बांधने वाला आगे की साइड भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने बाँध दिया। आप देख सकते हैं कि कैप कितनी अच्छी लग रही है। और चलें अब ड्रेस भी पहना के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस, जो ड्रेस है मैंने पहना दी है कान्हा जी को। छः नंबर के कान्हा को पहना के दिखाई है, बट मैंने इसे बनाया सात नंबर के लिए है। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको हर चीज़ क्लियर बताई हुई है। तो आप इसे पाँच नंबर, छः नंबर और सात नंबर के कान्हा को ईजिली पहना सकते हैं। I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।